ऑनलाइन क्लासेज में सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। मैं विकास बढ़िया आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महिला महाविद्यालय झुंझुनू। विद्यार्थियों, पिछले जो वीडियो थे उसमें हमने गांधी युग के बारे में डिस्कस किया था और गांधी युग में भी जो असहयोग आंदोलन था उसके बारे में चर्चा की थी। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो महात्मा गांधी ने चलाया था उसकी थोड़ी सी हम ऐतिहासिक जो पृष्ठभूमि है उसको जानने का प्रयास करते हैं। जो 1928 में कांग्रेस का जो कलकत्ता में जो अधिवेशन हुआ था उसमें कांग्रेस ने एक अल्टीमेटम दिया था ब्रिटिश सरकार को। देखिए, जो नेहरू रिपोर्ट जो तैयार की गई थी इसके संबंध में कांग्रेस के जो नेता थे उनमें काफ़ी मतभेद थे। एक युवा वर्ग था जिसमें जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस थे। ये जो युवक दल था वो इस रिपोर्ट को केवल पूर्ण स्वतंत्रता के आधार पर ही स्वीकार करने को तैयार था, लेकिन दूसरा लेकिन दूसरा जो वर्ग था जिसमें मोतीलाल नेहरू नेतृत्व कर रहे थे, ये पुरानी पीढ़ी के लोग थे और इसे पूर्ण रूप से स्वीकार कराना चाहते थे। ऐसी स्थिति में गांधी जी ने मध्यस्थता की और एक प्रस्ताव पेश किया और ये जो प्रस्ताव पेश किया था ये एक प्रकार से ब्रिटिश शासन के लिए एक अल्टीमेटम के रूप में था। प्रस्ताव का एक जो महत्वपूर्ण अंश है वो इस प्रकार था कि यदि ब्रिटिश संसद इस विधान को ज्यों का त्यों 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस तक या उससे पहले यदि स्वीकार कर लेती है तो कांग्रेस इस विधान को अपना लेगी, बशर्ते कि राजनीतिक स्थिति में कोई परिवर्तन न हो। लेकिन यदि इस तारीख तक ब्रिटिश संसद उसे स्वीकार नहीं करती है तो इसके पहले ही अस्वीकार कर देती है तो कांग्रेस देश की करबंदी की सलाह देकर अन्य उपायों के आधार पर जिन्हें वह बाद में निश्चित करेगी, अहिंसात्मक आंदोलन चलाने का फैसला लेगी। तो ये एक प्रकार का जो अल्टीमेटम जो महात्मा गांधी द्वारा या कांग्रेस के द्वारा ब्रिटिश सरकार को दिया गया था उसका एक अंश था।
कांग्रेस ने इस प्रस्ताव को स्वीकार किया। अब देखिए, इंग्लैंड में मजदूर दल की सरकार बनी, लेकिन स्थिति में किसी प्रकार का कोई बदलाव या परिवर्तन नज़र नहीं आया। मई उन्नीस सौ उनतीस में इंग्लैंड में मजदूर दल की सरकार की स्थापना हुई। भारतीय जो जनमानस था या जो महात्मा गांधी थे, उनको मजदूर दल से काफ़ी आशाएँ थी, लेकिन जब मजदूर दल की सरकार ने किसी प्रकार के कोई सकारात्मक कदम नहीं उठाए तो इस कारण भारत के संबंध में स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। अब देखिए, उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में अधिवेशन हुआ और इसमें पूर्ण स्वतंत्रता का जो प्रस्ताव है वो पारित किया गया। ब्रिटिश सरकार का जो भारत के प्रति जो दृष्टिकोण था, उससे भारतीय नेताओं को यह निश्चय हो गया था कि ब्रिटिश सरकार उस समय तक भारत को स्वराज्य नहीं देगी जब तक कि उसको मजबूर नहीं किया जाए। अतः भारतीय निराशा और क्षोभ के वातावरण में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में कांग्रेस का अधिवेशन प्रारंभ हुआ और अधिवेशन में 31 दिसंबर की रात्रि को 12 बजे रावी नदी के तट पर भारत का तिरंगा झंडा फहराया गया और पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव है वो पास किया गया। और जो कार्य समिति थी उसने यह निश्चय किया कि प्रतिवर्ष यानी प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी का जो दिन है वो स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया जाएगा और इस दिन पढ़े जाने वाले घोषणा पत्र से स्वाधीनता को भारतीय जनता का जन्मसिद्ध अधिकार घोषित कर दिया गया। तो ये उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन हुआ और इसमें नेहरू की अध्यक्षता में पूर्ण स्वाधीनता का जो प्रस्ताव है वो पारित किया गया। इस समय देखिए देश की जो आंतरिक स्थिति है वो अच्छी नहीं थी। जिस समय कांग्रेस ने पूर्ण स्वाधीनता का जो घोषणा पत्र है वो स्वीकार किया, उस समय देश की जो राजनीतिक और जो आर्थिक परिस्थितियाँ थी वो बहुत ख़राब और उत्तेजनापूर्ण थी। राजनीति में जो नवयुवक जो थे वो अधिक सक्रिय थे। इस समय विश्व के दूसरे देशों के समान भारत भी है वो आर्थिक मंदी का शिकार हुआ। कृषि संबंधी उपज के भाव 50 प्रतिशत से अधिक गिर गए। किसानों की हालत इतनी तंग थी कि वे एक गज कपड़ा और एक बोतल लैंप का तेल भी नहीं खरीद सकते थे। सीधी सी बात यह है कि वे कर लगान और ऋण अदा करने में असमर्थ थे। व्यावसायिक और औद्योगिक वर्गों में रुपए की नई दर के कारण तीव्र असंतोष था। सरकार ने रुपए की कीमत 16 पेंस से बढ़ाकर 18 पेंस कर दी।
इससे इंग्लैंड को तो फ़ायदा हुआ, लेकिन भारत के जो उद्योगपति और जो व्यापारी थे, उन्होंने कांग्रेस का समर्थन किया और उसके कोष में 1920 तक अधिक मुक्त हस्त होकर दान दिया। औद्योगिक क्षेत्र में कार्य कर रहे मजदूर भी बहुत अधिक असंतुष्ट और उत्तेजित थे, क्योंकि शासन के दमन के कारण उन्हें बहुत अधिक कष्ट उठाने पड़ते थे। सरकार ने मार्च उन्नीस सौ उनतीस में मजदूर संगठनों के सबसे अधिक प्रभावशाली नेताओं को गिरफ्तार करना प्रारंभ किया। उन पर षड्यंत्र का अभियोग लगाया गया, जो शिथिलतापूर्वक लगातार चार वर्ष तक चलता रहा। इसमें सत्ताईस श्रमिक नेताओं को राजद्रोह के अपराध में कारावास का दंड दिया गया। सरकार के इस कार्य से जो श्रमिक वर्ग है वो असंतोष से अधिक प्रभावित हुआ। इसी समय भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के क्रांतिकारी कार्यों और लाहौर षड्यंत्र अभियोग के कारण भी भारत का राजनीतिक वातावरण है वो अधिक उत्तेजनापूर्ण हो गया था। इस प्रकार 1930 के प्रारंभ, प्रारंभिक वर्षों में चारों ओर अधिक उत्तेजना का वातावरण बना और इस बात के चिन्ह विद्यमान थे कि यदि महात्मा गांधी अहिंसात्मक आंदोलन का श्रीगणेश नहीं करेंगे तो बहुत अधिक दुर्दशा और नौकरशाही दमन चक्कर के कारण भारत में हिंसक क्रांति का सूत्रपात हो सकता है। गांधी जी इस बात से भी अवगत थे, अतः उन्होंने स्थिति में सुधार और स्थिति को नियंत्रित करने के प्रयत्न प्रारंभ किए और इस स्थिति में भारत के गाँव नगर में 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वाधीनता दिवस बहुत उत्साहपूर्वक मनाया गया। अब कांग्रेस ने आंदोलन छेड़ने का निर्णय लिया। 14 से 16 फरवरी 1930 तक साबरमती में कांग्रेस कार्यकारिणी की बैठक हुई। कांग्रेस कार्यकारिणी ने स्थिति पर गंभीरतापूर्वक विचार किया, इसका अध्ययन किया और एक प्रस्ताव पास करके महात्मा गांधी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने के जो सारे अधिकार थे वो महात्मा गांधी को सौंप दिए। लेकिन शांतिवादी और समझौते में विश्वास करने वाले होने के नाते महात्मा गांधी ने एक मौका वाइसराय को दिया और वाइसराय को एक पत्र लिखा। अपने साप्ताहिक पत्र यंग इंडिया के एक लेख में उन्होंने वाइसराय को 11 शर्तें बताई और आश्वासन दिया कि यदि ब्रिटिश सरकार उन मांगों को मान लेती है तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का नाम भी नहीं सुनना पड़ेगा, अन्यथा सविनय अवज्ञा आंदोलन है वो शीघ्र ही प्रारंभ कर दिया जाएगा। अब वो 11 शर्तें कौन कौन सी थी? उन 11 शर्तों में पूर्ण नशाबंदी हो, मुद्रा विनिमय में एक रुपया एक शिलिंग चार पेंस के बराबर माना जाए, मालगुजारी आदि कर दी जाए और विधानमंडलों के नियंत्रण में रखी जाए, नमक पर लगने वाला कर बंद हो, सैनिक व्यय में कमी की जाए और शुरू में उसको आधा किया जाए, शासन व्यय में कमी करने के लिए अधिकारियों के वेतन को आधा किया जाए या उसमें कमी की जाए, विदेशी वस्त्रों पर तटकर लगाया जाए ताकि देशी उद्योगों का संरक्षण हो, तटीय व्यापार संरक्षण कानून पारित किया जाए, हत्या या हत्या की चेष्टा में दंडित बंदियों को छोड़कर शेष सभी राजनीतिक बंदियों को रिहा किया जाए, सभी के मुकदमे वापस लिए जाएं, भारत से निर्वासित किए गए सभी लोगों को भारत में आने का अवसर प्रदान किया जाए, खुफिया पुलिस है वो तोड़ दी जाए और उसको जन नियंत्रण में रखा जाए, आत्मरक्षा के लिए बंदूक आदि हथियारों के लिए लाइसेंस प्रदान किए जाए। तो ये ग्यारह जो मांगे हैं वो गांधी ने ब्रिटिश सरकार के समक्ष रखी और स्पष्ट शब्दों में कहा कि यदि ब्रिटिश सरकार इन मांगों पर सहानुभूतिपूर्ण यदि विचार करती है तो किसी प्रकार का कोई सविनय अवज्ञा आंदोलन है वो प्रारंभ नहीं किया जाएगा। लेकिन ब्रिटिश सरकार ने पत्र का सहानुभूतिपूर्ण कोई उत्तर नहीं दिया और इसके बजाय कांग्रेसी कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार करना प्रारंभ कर दिया। ऐसी स्थिति में महात्मा गांधी के सामने सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने के अलावा कोई विकल्प शेष नहीं बचा। अब देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन महात्मा गांधी ने प्रारंभ किया और हम ये सभी जानते हैं कि महात्मा गांधी जो हैं उन्होंने दांडी यात्रा प्रारंभ की और साबरमती नदी के तट पर दांडी नामक स्थान पर पहुंचकर अपने हाथों से स्वयं नमक बनाकर जो नमक कानून है उसको तोड़ा और सविनय पूर्वक इन कानूनों की अवज्ञा की। तो देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा के साथ किया। महात्मा गांधी ने जब आंदोलन चलाने के ढंग पर विचार करना प्रारंभ किया और निश्चय किया कि वे सर्वप्रथम स्वयं दांडी समुद्र तट पर शासन की आज्ञा प्राप्त किए बिना नमक बनाएंगे और इस प्रकार नमक कानून का उल्लंघन करेंगे। और इसी बात को लेकर 11 मार्च 1930 को साबरमती के मैदान में पिचहत्तर हज़ार व्यक्तियों ने एकत्रित होकर ये प्रण किया कि जब तक भारत स्वाधीन नहीं हो जाता तब तक न तो हम स्वयं चैन से रहेंगे या स्वयं चैन लेंगे और न ही सरकार को चैन से रहने देंगे। ये प्रण पिचहत्तर हज़ार व्यक्तियों ने साबरमती के मैदान में 11 मार्च 1930 को किया। 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी और जो उन्होंने उनासी यानी सेवेंटी नाइन जो कार्यकर्ता चुने थे, उनके साथ साबरमती आश्रम से दांडी समुद्र तट की ओर चल पड़े और 200 मील की जो लंबी यात्रा है वो 24 दिनों में तय करके, और यह पैदल यात्रा महान आंदोलन का महान प्रारंभ थी। वल्लभ भाई पटेल आगे चले, उन्होंने महात्मा जी के आगमन के लिए जनता को तैयार किया। 5 अप्रैल 1930 को महात्मा गांधी दांडी पहुँचे और 6 अप्रैल को उन्होंने समुद्री तट पर स्वयं नमक कानून का उल्लंघन करके सत्याग्रह का श्री गणेश किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंतर्गत कुछ कार्यक्रम भी निर्धारित किए गए, जो एक प्रकार से सविनय अवज्ञा के शुरू किए जाने के संकेत थे। 6 अप्रैल को महात्मा गांधी ने आंदोलन के लिए कुछ कार्यक्रम निर्धारित किए। गांव-गांव को नमक बनाने के लिए निकलना चाहिए, बहनों को शराब, अफीम और विदेशी कपड़ों की दुकानों पर धरना देना चाहिए, विदेशी वस्त्रों की होलियां जलानी चाहिए, हिंदुओं को अस्पृश्यता त्याग देना चाहिए, विद्यार्थी सरकारी शिक्षण संस्थानों को छोड़ दें, सरकारी नौकरी से त्याग पत्र दे दें। 4 मई को महात्मा गांधी है वो गिरफ्तार कर लिए गए और करबंदी जो है उसको भी इस आंदोलन में सम्मिलित कर लिया गया। देखिए, आंदोलन है वो तीव्र गति से आगे बढ़ गया था, लेकिन सरकार ने इस आंदोलन को दबाने का प्रयास किया और दमन चक्र प्रारंभ किया। जब महात्मा गांधी ने नमक कानून का उल्लंघन किया तो इसके शीघ्र बाद ही आंदोलन पूरे भारत में जोर पकड़ गया। इसके संपूर्ण, इसने संपूर्ण देश को अपने प्रभाव में ले लिया। मध्य प्रांत में जंगल कानून, कलकत्ता में राजद्रोह सभा अधिनियम का उल्लंघन किया गया। संयुक्त प्रांत, मद्रास, मध्य प्रांत, बम्बई, बंगाल में शासन की अनुमति प्राप्त किए बिना ही अवैधानिक तरीके से नमक बनाना प्रारंभ किया गया। विदेशी वस्त्रों और अन्य सामान का बहिष्कार किया गया। शराब की दुकानों पर धरने भी सफलतापूर्वक प्रारंभ किए गए। आंदोलन प्रारंभ होने के एक माह के अंदर अंदर 200 पटेल और पटवारियों ने त्यागपत्र दे दिए। सैकड़ों अन्य सरकारी नौकरों ने भी ऐसा ही किया। विदेशी वस्त्रों के बहिष्कार को महान सफलता प्राप्त हुई। आंदोलन की ये जो एक विशेष बात थी वो ये थी कि भारतीय स्त्रियों ने अपने परंपरागत संकोच का त्याग कर बहिष्कार, पिकेटिंग और स्वदेशी प्रचार में आंदोलनकारियों के साथ मिलकर कार्य किया। अकेले दिल्ली में लगभग 1700 महिलाएँ शराब की दुकानों पर धरने देने के अपराध में गिरफ्तार हुई। 4 मई को गांधी जी की गिरफ्तारी पर बम्बई, कलकत्ता और अन्य स्थानों पर संपूर्ण और स्वेच्छापूर्वक हड़ताल की गई। बम्बई जीआईपी और बीबीसीआई के कारखानों के जो मजदूर थे उन्होंने काम छोड़कर हड़ताल प्रारंभ कर दी।
आंदोलन के प्रारंभ होने के पहले ब्रिटिश सरकार के जिम्मेदार अधिकारियों ने आंदोलन की टेक्निक का उपहास किया, लेकिन जब धीरे धीरे जो आंदोलन है वो गति पकड़ गया तो ब्रिटिश सरकार है वो हतप्रभ सी हो गई। लेकिन कुछ समय बाद ही उसने निर्ममतापूर्वक आंदोलन को दबाना प्रारंभ कर दिया। प्रदर्शनों और सार्वजनिक सभाओं को निर्दयतापूर्वक तितर बितर करने का प्रयास किया जाने लगा। अब लाठी प्रहार दिन प्रतिदिन की घटनाएँ हो गई। इस प्रकार कभी कभी पुलिस बिल्कुल मामूली सी बातों पर छात्रों का पीछा करती थी, कक्षाओं में घुसकर उनके साथ मारपीट करती थी, उन्हें और उनके अध्यापकों को लाठियों से पीटा जाता था और कांग्रेस है उसको एक प्रकार से ब्रिटिश सरकार ने अवैध संगठन घोषित कर दिया। एक वर्ष में ही लगभग नब्बे हज़ार सत्याग्रहियों को जेल में ठूंस दिया गया। महिलाओं के साथ भी इस प्रकार के कठोर बर्ताव किए गए। देश को अध्यादेश शासन के अधीन कर दिया गया। एक के तुरंत बाद दूसरे दमनात्मक कानून आने लगे। करबंदी आंदोलन को कुचलने के लिए सरकार ने संपत्ति के बलात् ग्रहण, हरण और नीलाम का सहारा लिया। पुलिस के जुल्मों के परिणाम स्वरूप कई गाँव बिल्कुल उजड़ गए। पुलिस के दमन कार्यों की प्रतिक्रिया के रूप में कुछ स्थानों पर जनता ने हिंसात्मक कार्य कार्रवाइयाँ की। सोलापुर में एक उत्तेजित भीड़ ने थाने जला दिए, कुछ चौकीदारों को मार डाला। इस प्रकार से ये आंदोलन है, ये अपनी गति के साथ आगे बढ़ा, लेकिन सरकार के दमन चक्र से ये आंदोलन है, ये अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाया। लेकिन इस आंदोलन ने राष्ट्रीय आंदोलन में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। आगे के वीडियो में हम भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में चर्चा करेंगे। धन्यवाद।